नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का महादेव क्लासेस में। दोस्तों, आज हम जानने जा रहे हैं आगामी खेल प्रतियोगिता। आगामी खेल प्रतियोगिता का मतलब होता है इस साल या आने वाले सालों में जो कुछ खेल होने वाले हैं वो कौन से देश या शहर में होने जा रहे हैं। देखिए, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसमें से कुछ क्वेश्चन तो एग्ज़ाम में आने ही आने हैं, इसलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, या फिर आप दो चार बार इस video को आप सुन ही लेंगे तो ये आप लोगों को अच्छे से याद हो जाएगा। इस, इसको जानने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और video pasand aaye तो like करिए। अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मैं और भी इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन लेके आते रहूँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 का आयोजन किस देश में हुआ था? तो इसका आयोजन इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? तो भारत देश में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2016 ओलंपिक खेलों का इकतीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया था रियो डी जेनेरो, जो ब्राज़ील में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 ओलंपिक खेलों का बत्तीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका उत्तर है टोक्यो, जो जापान में है। देखिए दोस्तों, साल तो आप लोगों को याद रखना ही है, लेकिन ये जो दिया हुआ है इकतीसवां संस्करण और बत्तीसवां संस्करण, ये संस्करण भी आप लोगों को याद रखना होगा, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा हो सकता है कि ये साल ना पूछ करके सिर्फ क्वेश्चन इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ओलंपिक खेलों का इकतीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा, तो ये आप लोगों को संस्करण भी याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 ओलंपिक खेलों का तैंतीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर है पेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में होने वाला बाईसवां फीफा विश्व कप का आयोजन किस देश में होगा? तो कतर देश में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईसवां राष्ट्रमंडल, जिसको हम लोग कॉमनवेल्थ के नाम से भी जानते हैं, 2022 का आयोजन किस शहर में होगा? तो इसका आंसर है बर्मिंघम, जो कि इंग्लैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 में होने वाले पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किस देश में होगा? तो ये ऑस्ट्रेलिया में होगा। 2021 का आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन किस देश में होगा? तो इसका आंसर है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड वेलिंगटन। 2018 में हुए तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन किस देश में हुआ था? दक्षिण कोरिया। देखिए, इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है 2018 में हुए तेईसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन किस देश में हुआ था? दक्षिण कोरिया। लेकिन इसके बाद जो चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन जो होगा वो बीजिंग चीन में होगा। इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन छूट गया है, ये भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद जो चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन होगा वो बीजिंग जो कि चीन में है, आप लोग नोट कर लीजिएगा इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन 2022 में होने वाले महिला हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? स्पेन। 2023 में होने वाले पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये भारत देश करेगा। नेक्स्ट है, रग्बी विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? तो फ्रांस देश में होगा। नेक्स्ट है 2021 में होने वाले नौवें आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी का आयोजन किस देश में होगा? तो भारत देश में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2018 में हुए 18वें एशियाई खेलों का आयोजन किस देश में हुआ था? तो इंडोनेशिया में हुआ था। नेक्स्ट 2022 में होने वाले 19वें एशियाई खेलों का आयोजन किस देश में होगा? तो हांगझोउ जो चीन में है। देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा video pasand aaya हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like करें और subscribe करें। Thanks for watching.